सब्सक्राइब करें कुकविट सोफिया को और बेल आइकन को प्रेस करें न्यू वीडियो अपडेट्स के लिए थैंक यू वेल्कम बैक टू मैं चैनल आज मैं आपको चीजी ब्रस्ट कटलेट के सपी देने जा रही हूँ जो की बहुत ही चीजी और बहुत ही माउट वाटरिंग है यह वेलेंटाइन डे स्पेशल टिश मैंने आपके लिए बनाई है तो यह काफी इंट्रिस्टिंग होने वाली है और मैंने इसे काफी चीजी बनाया है बिल्कुल यह चीज से भरा हुआ है बिल्कुल चीजी बस कट कटलेट है यह तो मैं आपको यह दिखाऊंगी कि यह किस तरह से बनाया है मैंने और बहुत ही टेस्टी बहुत ही लजीज बना है यह और बहुत ही क्रिस्पी भी है और इसकी जो इंग्रेडियंट्स की लिस्ट है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी बट इससे पहले एक और बात गाईस अगर आपने अब तक मेरे चैनल कुप वित सोफिया को सब्सक्राइब कर लें तो चलते हैं चीजी बस कटलेट बनाने चलते हैं रेसिपी की तरफ तो सबसे पहले हम इसकी cheesy feeling बना लेंगे तो इसके लिए मैंने एक छोटी कड़ाई को gas पे रखा है जैसे ही हलकी गर्म होगी हम इसमे 1 tablespoon milk डाल देंगे यह देखिए मैंने इसमे 1 tablespoon milk डाल दिया है इसके साथ ही हम इसमे 1 tablespoon butter डाल देंगे इसे हम melt कर लेंगे इसमें अच्छी तरीके से यह देखिए इसमें पूरी तरीके से melt हो चुका है अब मैं इसमें cheese के slices यह मैंने 2 cheese के slices लिए वे हैं यह है processed cheese यह मैं इसमें डाल दूँगी आपके पास cubes होगे तो आप cubes ले ले मेरे पास नहीं थे मैं इसी का use कर रही हूँ तो 2 slices को मैंने इसे तोड लिया है अब मैं इसमें इसे डाल दूँगी यह देखिए यह अच्छे से melt हो चुका है अब मैंने gas को कर दिया है off अब मैं इसमें 1 pinch के करीब freshly crushed black pepper इसमें add कर दूँगी यह totally optional है आप चाहे तो इसे skip भी कर सकते हैं बट इससे इसका taste काफी अच्छा आजाता है तो मैं इसे add कर रही हूँ अच्छे से mix कर लें इसे यह बहुत ही अच्छी सी cheesy filling हमारी बन करके तयार हो चुकी है अब हमें इसे fridge में रख देना है ताकि यह set हो जाए तो चलिए इसे fridge में रख देते हैं 30 minutes के लिए जब तक वो set हो रहा है fridge में तब तक हम इसकी टिकी की preparation कर लेते हैं तो इसके लिए मैंने एक pan को कैस पे रख दिया है अब जैसे ही गर्म होगा हम इसमें oil add कर देंगे पेन अच्छे से गर्म हो चुका है अब मैं इसमें 2 टेबल स्पून oil add कर दूँगी थोड़ा सा तेल को गर्म कर लेंगे तो तेल अच्छे से गर्म हो चुका है अब मैं इसमें 1 टी स्पून जीरा add कर दूँगी साथ ही मैं इसमें 1 पिंच हिंग भी add कर दूँगी अच्छे से मिक्स कर लूगी मैं इसे 1 टीस्पून इसमें हल्बी पाउडर भी आट कर दूगी मैं जिसे ही थोड़ा सा बुन जाता है तो मैं इसमें आलू जो मैंने 2 मीडियम साइज के आलू को वाइल करके मैश करके रखा हुआ है वो आट कर दूगी तो इंक्रीडियंट्स की पूरी की पूरी लिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी तो इससे अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम इसमें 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 मिक्स करने के बाद मैं इसमें नमक एड़ करूँगी तो आप अपने टेस्ट के कॉर्डिंग नमक एड़ और साथ ही वन टीस्पून ब्लैक पिपर जो मैंने फ्रिश्ली क्रश्ट किये वे हैं वो भी आड़ कर दूँगी, वास्ट में हम इसमें हरा धनिया आड़ कर देंगे, हाफ कप, तुमाम चीजों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम, तो यह हो चुका है अच्छे से मिक्स, कि हम इसके टिकिया बना पाए, यह देखिए, यह आलू भी हमारे अच्छे से ठंडे हो चुके हैं, और यहाँ पे मैंने 2 टेबल स्पून मैदे और 1 टेबल स्पून कॉन प्लार का एक हलका सा ठीक के यहाँ पे बैटर रेडी किया है, अच्छे से कोट हो सके, ऐसा बैटर म हम इसमें टिकियों को कोट कर सके, बहुत जादा रनी नहीं होना चाहिए, नहीं तो इसमें ब्रेट क्रम्स लेकर के, उसमें 1 टेबल स्पून मैंने रेड चिली फ्लैक्स मिला दी है, और यहाँ पे मैंने 1 टेबल स्पून इसमें पिज़ा सिजनिंग मैंने एड़ कर दी है मिला दी है, तो इस तरह से मैंने ब्रेट क्रम्स तयार कर लिए है, सबसे पहले हम इन टिकियों का शेप बना लेंगे, जिस भी शेप में आपको चाहिए, तो हम यहाँ पे वाइलेंटाइन डे स्पेशल डिश बना रहे हैं, टिकिया बना रहे हैं, चीजी टिक्की, तो मैं यहाँ पे हाट शेप के टिक्की बनाऊंगी, तो आप देख सकते हैं, यह अच्छे से बिल्कुल सेट हो चुका है, तो चलिए इसे फिल करते हैं, तो इस तरह से हम टिक्की के लिए आलू लेंगे, उसे थोड़ा सा फ्लैट करेंगे, एंड सेंटर पे वो चीजी फिलिंग जो है हमारी उसे इसमें फिल कर देंगे, तेखिए इतनी क्वेंटिटी में मैं इसमें फिल कर रही हूँ इसे, अच्छे से इसे बंद कर देंगे हम, एंड इस तरह से हम इसे राउंड करेंगे, साधा हाथों में हमें रख के इसे गुमाना नहीं है, हमारे हाथेलियों में ह होती है इसकी वज़े से यह अभी से ही पिगलनी स्टार्ट हो जाएगी तो इसे अच्छे से हाट का शेप मैं दे दूंगी यह देखिए इसे मैंने एक हाट का शेप दे दिया है इसी तरह से मैं सभी को तयार कर लेती हूं एक बात और आपसे क्लियर करना चाहती हूं आप इसे एक एक करके बनातेज़ें और फ्रीजर में रखते हैं नहीं तो यह बहुत ही जल्दी मेल्ट हो जाएगा तो चलिए सबी को बना करके फ्रीजर में रखते जाते हैं एक निकाला है, बहुत जल्दी मेल्ट हो चाहिएगा, that's why मैं एके करके निकाल रही हूँ फ्रीजर से, और मैं इसमें मैदे और कॉंसलार के यह जो बैटर है, उसमें मैं अच्छे से इसे कोट कर लूँगी, उसके बाद मैं इसे इसमें से निकाल करके, इसे निकाल लूँग कोट कर लिया है, इसी तरह से मैं सारे ऐसे ही बैटर में डाल के फिरस में ब्रेट करम से कोट करके इसे अच्छे से तयार कर लूँगी, और फिर से 10 मिनिट के लिए इसे फ्रीजर में रख दूँगी, तो यह देखिए मैंने तेल गर्म होने के लिए गयस पे रख दिया है, अब यह जैसे गर्म होता है, हम इसमें अपने कटलेट डालना स्टार्ट करेंगे, तो तेल हमारा बहुत अच्छे से गर्म हो जाना चाहिए पहले, हाई हीट पे हम इसे अच्छे से पहले कर लेंगे, जैसे हम इसमें टिक्या डाल देंगे, तो हम फ्लेम को मेडियम कर दें तब मैंने फ्लेम को मेडियम पर कर दिया है ताकि यह अच्छे से क्रिस्पी हो पाए हमें इन्हें अच्छे से गोल्डेन ब्राउन कर लेना है एक एक करके हमें इसे फ्लाई करना है ताकि ओईल की जो हीट है उसका टेंपरेचर सडेनली लो ना हो जाए और यह अच्छा से क्रिस्पी फ्लाई हो तो यह देखिए इसका कलर अच्छा सा गोल्डेन ब्राउन हो चुका है इसे निकाल लूँगी तो मैं इसे टिशू पेपर पर निकालती जाओंगी यह देखिए कितना अच्छा हमारा हाट शेप का पोटैटो कटलेट बन करके बिल्कुल तयार है इसी तरह हम सभी को फ्राई कर लेंगे आइस आप देख सकते ही मैंने सारी हाट कटलेट को आती हूं यह देखिए कितने की बनें इनके उपर का क्रश आपको साउंड आएगा इसका आप इसके आवास सुन सकते हैं तो देखा आपने ये कितने क्रिस्पी बने हैं ये मैंने आपको वैलेंटाइन डे स्पेशल बताया है और सबसे मज़ेदार बात है कि इसकी अंदर चीज भरी पड़ी हुई है और बहुत जादा ये फुल ओप चीज है आप देख सकते हैं मैं आपको कट करके भी मैं आपको दिखाती हूँ ये कितना जादा चीजी है ये चीजी बस्ट कटलेट इसलिए है क्योंकि ये बहुत जादा चीजी है मैं आपको इसका देखिए इसका साउंड आप देख सकते हैं ये कितना जादा क्रंची है और आप देखें ये कितना चीजी है अंदर से ये द कितना जादा उपा से कितना जादा क्रंची और अंदर से कितना जादा यह चीजी है माउठ वाटरिंग है तो आप इसे जरूर बनाएं तो आप भी इसे जरूर ट्राइ करें गाइस और अपने लववन को सर्प्राइज दे उसे आप यह गिफ्ट दे करके वेलेंटाइन डे अपना सेलिब्रेट कर सकते हैं तो अगर आपको यह मेरी चीजी बस कटलेट की रेसेपी अच्छी लगी तो प्लीज गाइस इस वीडिय celebrate your valentine guys with this crispy and cheesy bus cutlet happy valentine